नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं bharat 24, आपके साथ मैं हूं प्रिया सिन्हा। सीधे आपको तस्वीरें दिखाते हैं कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा, जो कि लगातार आगे की तरफ बढ़ती हुई। इससे पहले Bihar के अलग अलग हिस्सों से ये जो यात्रा है वो गुजर चुकी है और इस वक्त ये यात्रा Katihar में मौजूद है। और क्योंकि आज ही ये पश्चिम बंगाल में दाखिल होने वाली है, लेकिन उससे पहले आपको राहुल गांधी इन तस्वीरों में नजर आ रहे हैं और साथ ही साथ समर्थकों का ये भारी हुजूम Katihar की तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। इससे पहले किशनगंज, अररिया में ये यात्रा पहुंची थी और उसके बाद उनका भव्य स्वागत हुआ। राहुल गांधी ने इस दौरान अपने संबोधन में जोरदार हमला बोला है प्रदेश सरकार पर, जिस तरीके से महागठबंधन की सरकार गिरी और जिस तरीके से नीतीश कुमार ने शपथ यहां पर ग्रहण की, उसके ठीक एक दिन बाद जब राहुल गांधी की ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा Bihar पहुंचती है तो नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए यहाँ पर राहुल गांधी नजर आते हैं। और इस वक्त Katihar से तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर, भारी संख्या में कांग्रेस के कार्यकर्ता, एनएसयूआई यानी कि कांग्रेस के स्टूडेंट विंग के जो कार्यकर्ता हैं वो भी आपको यहाँ पर सड़कों पर नजर आएंगे। Bihar के Katihar से ये सीधी तस्वीर आपकी टीवी स्क्रीन पर, कांग्रेस पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो कि अलग अलग हिस्सों से लगातार गुजर रही है। पूर्वोत्तर के बाद Bihar में ये यात्रा पहुंची और Katihar से आप तस्वीरें देख रहे थे।